हाँ जी, <clears throat> good morning. तो डेरिवेटिव का लास्ट टॉपिक या आप फिर बोल सकते हो आप अमेंडमेंट। अमेंडमेंट के नाम से सर स्पेशली डेरिवेटिव में क्या है? रियल Option. और उस एक्चुअली वो कैपिटल बजटिंग का भी बोल सकते हो आप, ये डेरिवेटिव का भी बोल सकते हो। हेडिंग डालोगे रियल Option. It means जिन्होंने डेरिवेटिव की क्लास कर रखा है, चाहे आपने ओल्ड सिलेबस से कर रखा हो, चाहे आप मेरी क्लास कर रहे हो, आपको लास्ट में ये लेक्चर देखना जरूरी है। यही एक लेक्चर बचा हुआ था हमारा, ठीक है। नाम से लग रहा ऑप्शन, क्या लगता है? तो पढ़ा हुआ है वैसे थोड़ा बहुत तो ऑप्शन। एक होता था कॉल ऑप्शन और एक होता था पुट ऑप्शन। वही चीजें मैं यहाँ समझाने वाला, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन। लेकिन बात यहाँ वैल्यूएशन की है। याद है ऑप्शन का वैल्यू निकाला करते थे? हाँ सर, ऑप्शन का वैल्यू निकालते थे तो उसके लिए कुछ टेक्निक्स यूज करते थे। उसमें एक बाइनोमियल मॉडल था, हाँ सर, एक बीएसएम था। तो वही बाइनोमियल और वही बीएसएम यहाँ वापस आ रहा है। तो सर ये रियल ऑप्शन क्या है बेटे? एक होता है फाइनेंशियल स्टॉक ऑप्शन। स्टॉक समझ रहे हो आप लोग? हाँ सर, यस। इसमें होता क्या है, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। It means हम शेयर ना खरीद के ऑप्शन खरीद, अगर हमको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो शेयर ना खरीद के ऑप्शन खरीद लेते हैं, और फ्यूचर में प्राइस बढ़ेगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे, प्राइस कम होगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे। ऐसे ही पुट ऑप्शन होता है, पुट ऑप्शन मतलब प्राइस गिरेगा तो गिरेगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेंगे, प्राइस गिरने पे पुट ऑप्शन। तो सर रियल ऑप्शन का मतलब यहाँ हमको थोड़ी बात समझ में नहीं आ रही है, तो बिल्कुल सिंपल है, रियल ऑप्शन स्टॉक पे नहीं है, रियल ऑप्शन कैपिटल प्रोजेक्ट पे। सर समझाओ समझाओ समझाओ, सिंपल लैंग्वेज में, बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करना, मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में। मैंने सोचा कि क्यों ना AFM पढ़ाना स्टार्ट किया जाए। सुनोगे सुनोगे ध्यान से, AFM पढ़ाना स्टार्ट किया जाए। अब यार AFM पढ़ाना स्टार्ट करना है तो मेहनत करनी होगी। मेहनत करने से पहले पढ़ाओगे कैसे? आपके पास डिजिटल बोर्ड चाहिए, आपके पास स्टूडियो चाहिए, आपके पास कैमरा चाहिए, मतलब यार कहीं ना कहीं मुझे इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा, ठीक है।
तो आज मैं सोच रहा हूँ क्यों ना AFM पढ़ाया जाए, Classes चल भी जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है कि चल जाएगी Classes और अच्छी खासी चलेगी। और कोर्स सिलेबस तो तीन साल में चेंज होता है, तो सिलेबस का तो टेंशन है ही नहीं है। तो खर्च करने का सोच रहा हूँ, मेरा एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है पॉजिटिव आ रहा है, तीन साल के बाद भी AFM चलेगा, तो मेरे मेरा कुछ ऐसा सोचना है। तो मैं सोचा हूँ चलो यार इन्वेस्टमेंट किया जाए। फिर किसी ने मुझसे आकर कहा कि सुनो सुनो सुनो, यस, अगर तीन साल बाद AFM हटा दिया जाएगा, आईसीएआई तो कुछ भी कर सकता, फिर क्या करो, फिर क्या आपके पास कोई ऑप्शन है? इंपॉर्टेंट, फिर क्या कोई आपके पास ऑप्शन है? यही रियल ऑप्शन है। हे भगवान, अगर तीन साल बाद AFM हटा दिया गया, मान लो हटा दिया गया, आप ही बताओ क्या कर सकते? तो दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाना स्टार्ट कर देना, ये एक ऑप्शन है कि सर थोड़ा सा और पैसा लगाना, तीन साल बाद प्रमोशन पे थोड़ा और पैसा लगाना और कोई दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाना स्टार्ट कर देना, AFM तो हट ही जाएगा। तो ये एक ऑप्शन हो गया। हालांकि इसको मैं कॉल ऑप्शन नाम दूंगा। सर कैसे कॉल ऑप्शन हुआ वो बाद में समझ में आ जाएगा जब मैं समझाऊंगा। इसको मैं कॉल ऑप्शन बोलूंगा कि और पैसा लगाएंगे और अगर उससे ज्यादा आएगा तो लगा देंगे, अगर नहीं आएगा, it means बात समझना, जब तीन साल हो जाएगा, ओके, अब AFM तो हट गया, अब ये सवाल ये है कि और पैसा लगाना पड़ेगा, मैं लगाने को तैयार हूं, पर देखूंगा ना यार उस सब्जेक्ट से मुझे आगे कमाई होगी कि नहीं होगी। अगर कमाई ज्यादा होगी तो मैं ठीक है ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूंगा। बात समझ में आ रहा है ना सर? एनपीवी पॉजिटिव हो तो चलेगा, बस यही कहना चाहता हूं सर। और कुछ है? तीन साल बाद नहीं पढ़ाना दूसरा, और कुछ है आपके पास ऑप्शन? और एक ऑप्शन बचा, सामान बेच दूंगा। अच्छा, अबंडनमेंट, इसको बोलते हैं अबंडनमेंट, खत्म कर देंगे, इसको पुट ऑप्शन बोलेंगे। अगर मुझे ऐसा लगा कि कोई फायदा नहीं है, बात समझना, और मुझे कीमत ज्यादा मिल रही है, तो मैं अपना प्रोजेक्ट अबंडन कर दूंगा, सामान बेच दूंगा, इसको पुट ऑप्शन बोलेंगे। अच्छा मतलब सर अगर फ्यूचर में पैसे कम मिल रहा है, यस कम ही मिलेंगे, AFM तो खत्म हो गया, बेच दीजिए ना सर, ज्यादा अच्छा है। Yes, it means put option exercise हो जाएगा, जब फ्यूचर में पैसे कम मिलेंगे तो कम होगा तो एक्सरसाइज कर लेंगे। सर ये क्या बोला आपने, कॉल और पुट अभी समझ में नहीं आया, अभी समझने की जरूरत नहीं है, वक्त आने पे मैं समझा दूंगा। तो रियल ऑप्शन सर ये तो ठीक है आपने AFM का बताया, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से समझाओगे कि समझाऊंगा? समझाऊंगा, थोड़ा सा रुकना होगा यार, एकदम से सारी चीजें नहीं पूछोगे। कॉल और पुट तो हमको समझ में आया नहीं, पर इतना जरूर समझ में आ गया कि तीन साल बाद आपके पास दो ऑप्शन है।
पहला ऑप्शन है कि दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाना स्टार्ट कर दीजिए, यस। और दूसरा ऑप्शन है कि सामान भेज दीजिए, यस। इन दोनों ऑप्शन को ही मैं नाम दूँगा कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। हालाँकि ये अभी थोड़ा आपको धीरे से समझ में, ठीक है, ओके सर, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सिंपल है यार, डरने वाली बात नहीं कि कुछ स्पेशल आ गया, बहुत ही स्पेशल आ गया, कुछ स्पेशल नहीं, आराम से होगा। और इन सबसे पहले मुझे बाइनोमियल को याद दिलाना पड़ेगा। अच्छा सर, यस, एक एग्जाम्पल के थ्रू, दो एग्जाम्पल करवाऊँगा। बाइनोमियल याद दिलाना पड़ेगा, मजबूरी है। तो सर रियल ऑप्शन अभी स्टार्ट नहीं है, रियल ऑप्शन पहला काम है बाइनोमियल में आपको याद दिला दूँ कि कैसे होता था, उसमें कुछ और भी चीजें हैं इसको हम मिक्स करेंगे। जब बाइनोमियल पूरी तरह से याद आ जाएगा तो हम स्टार्ट करेंगे रियल ऑप्शन, फिर मजा आएगा पढ़ने में, और फिर ऐसा लगेगा यार ये तो कुछ था ही नहीं। तो याद करें, यस, क्या याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, बाइनोमियल। ये टॉपिक जो आप देख रहे हो ये तभी देखना जब आपने कैपिटल बजटिंग कर लिया है, क्योंकि सिनेरियो को यूज करूँगा मैं। सर कैपिटल बजटिंग याद, याद नहीं है, कर जरूर लिया, याद नहीं भी रहेगा तो चलेगा, याद नहीं भी रहेगा तो चलेगा, पर एक बार कर लिया होगा। और दूसरा डेरिवेटिव कर लिया होगा। सर डेरिवेटिव कर तो लिया, याद नहीं है तो भी चलेगा, याद नहीं होगा तो चलेगा, वो याद आ जाएगा, पर किया होना चाहिए दोनों चैप्टर। ओके, तो बात किसकी करें, बाइनोमियल। सर बाइनोमियल क्या होता था वो मैं एग्जांपल के थ्रू बात करूँगा, याद दिलाऊँगा, क्या होता था ये नहीं समझाऊँगा, ठीक है। ओके, तो टोटल मिलाकर मुझे कितने एग्जाम्पल करवाना, दो एग्जाम्पल करवाना, तब हम एक्सपर्ट हो जाएँगे, फिर हम आगे। फिर यहाँ हेडिंग डाल दो ना बाइनोमियल, अच्छा भी लगेगा कम से कम। सर बाइनोमियल में हम, हाँ, बाइनोमियल भी यार किसी को अच्छे से याद होगा तो बाइनोमियल मॉडल से वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालने के दो तरीके, दो तीन तरीके होते थे। आप किसकी बात कर रहे हो सर? मैं बात कर रहा हूँ रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी।
Risk neutral probability, ठीक है। हाँ जी, तो बात कर रहे हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर वन। मेरे साथ साथ बनाओगे इसको। एग्जाम्पल नंबर वन, तो एग्जाम्पल नंबर वन में मान लो आज शेयर की कीमत है फाइव हंड्रेड। आज किसी शेयर, रिलायंस का शेयर समझ लो, उसकी प्राइस है फाइव हंड्रेड, ओके। एक साल बाद क्या हो सकता है सर? एक साल बाद दो प्राइस हो सकता है। याद करो बाइनोमियल, बाइनोमियल में क्या एज्यूम करते थे सर? बाइनोमियल में हम ये एज्यूम करते थे कि दो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं, यस। और हालाँकि ये प्राइस दिया रहता तो चिंता वाली बात नहीं है सर। सिक्स हंड्रेड भी हो सकता है और फोर हंड्रेड, ठीक है सर, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। सर ऑप्शन कौन सा है? कॉल, और एक्सरसाइज प्राइस कितना है? Five zero. Call option कब एक्सरसाइज होता है सर? जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा, यस। ये एक साल बाद की बात है, ईयर वन। तो सर एक साल बाद क्या प्राइस हो सकता? ऑप्शन अगर सिक्स हंड्रेड होगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा, और इसको बोलते हैं हम सी यू, और आंसर आ जाएगा रुपीस सिक्सटी। और सर फोर हंड्रेड हो गया तो, तो कॉल ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, सी डी, और यहाँ जाएगा जीरो। याद आ रहा है सर, याद आएगा, अगर पढ़ा है तो याद आएगा। तो सर साठ रुपए भी मिल सकता है, जीरो भी मिल सकता है, पर साठ रुपए होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? हमको तो प्रेजेंट वैल्यू प्रीमियम कब देना होता सर? प्रीमियम तो यहाँ देना होता, तो हमको प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो सर डिस्काउंटिंग किस रेट से करते हैं? रिस्क फ्री रेट, इसको हम बोलते हैं आर। और मान लो डिस्काउंटिंग किस रेट से करना है? दस परसेंट। पर यार हमें जो प्रोबेबिलिटी निकालना होता है उसका नाम होता है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। अब मुझे आपके डेरिवेटिव का नॉलेज चाहिए और हमें निकालना है risk neutral probability. Risk neutral.
प्रोबेबिलिटी। और आपको पता है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी में हम लोग पी निकालते थे, उसका फॉर्मूला था आर माइनस पी और you minus T. मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको याद होगा। ओके सर, अगर मैं इस क्वेश्चन में देखूं, इस क्वेश्चन में आर क्या दिखाई दे रहा है? आर सर आर टेन परसेंट है तो वन पॉइंट वन जीरो। उसके बाद यू, क्या बोलते थे हम यू को? तो प्राइस सिक्स हंड्रेड है, मतलब सर फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड हो सकता, तो कितने टाइम से ज़्यादा टाइम से निकालते थे, तो six hundred divided by five hundred, तो सर ये आ गया one point one zero, one point two zero. और सर एक डी निकालते थे, फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाय फाइव। अगर डेरिवेटिव नहीं किया है ना तो प्लीज़ ये टॉपिक ना देखें सीरियसली। ओके सर, तो one point one zero minus point eight zero divided by one point two zero minus point eight, one point one, one point two minus point eight और one point one minus point eight divided by M R C equal point seven five. तो ये आ गया पॉइंट, उस हिसाब से प्रोबेबिलिटी निकल गई यहाँ की पॉइंट सेवन फाइव और ये वाली आ गई point two five. Derivative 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 derivative. अब क्या निकालते थे? अब निकालते थे सर इसके बाद हम, इसके बाद तो बचा ही नहीं, इसके बाद निकालते थे सर सी जीरो, फॉर्मूला होता था सी यू पी। सर बिना फॉर्मूले के भी हो सकता था, यस बिना फॉर्मूले के भी हो जाता है। C D one minus P divided by capital R. हालांकि फॉर्मूला कोई है नहीं है, सेंस आप भी जानते हो, बस लिखवाता क्यों फॉर्मूला, ताकि नंबर मिल जाए पूरे के पूरे, बाकी फॉर्मूले लॉजिक है, सिंपल लॉजिक है। ओके सर, तो सर सिक्सटी का पे ऑफ है और सिक्सटी होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन फाइव।
प्लस या तो जीरो आ सकता है और जीरो की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट टू फाइव और डिवाइड डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा वन पॉइंट वन जीरो से, आंसर आ जाएगा sixty into point seven five, sixty into point seven five divided by one point one zero, तो आंसर आ गया sir forty point nine zero. That's it. Sir इसमें क्या स्पेशल, ये बाइनोमियल में रिस्क न्यूट्रल का सबसे आसान क्वेश्चन था जो आपने अभी यहाँ करवाया और ये हमको ऑलरेडी आता है। इसमें क्या नया पढ़ा सर? बेटे नया पढ़ा नहीं, नया अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। अब कुछ बच्चे फोर्टी पॉइंट नाइन वन पे बहस करेंगे बिग में, ठीक है, चालीस रुपया इक्यानवे पैसा। तो सर नया क्या था? नया बस एक ही है जो मुझे अभी करवाना, अभी मैंने करवाया नहीं है कुछ रियल Option में। रियल Option में भी सारी चीजें आने वाली है, यही निकालना है। हालाँकि उसमें फाइनेंशियल मतलब उसमें जो एसेट रहेगी वो कैपिटल प्रोजेक्ट रहेगा जिसपे हमका, जिसका हमको इवैल्यूएशन करना। सर वो सब टेक्निकल बातें छोड़िए, सिंपल सी बात है कि रियल Option में भी यही बाइनोमियल रहेगा, यही प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ेगी, पर प्रोबेबिलिटी निकालने का तरीका कुछ और रहेगा। मतलब सर, मतलब रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी ही निकालना है उसमें भी, लेकिन रियल Option में प्रोबेबिलिटी निकालने का मेथड कुछ और रहेगा। मतलब हम वहाँ R minus D U minus D नहीं करें। सर पता कैसे लगे इसमें कैसे करना है? और सर प्रोबेबिलिटी जो ब-, आएगा वो पॉइंट सेवन फाइव ही आएगा। यस, पॉइंट सेवन फाइव ही आएगा। तो सर इसी से निकालने में क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है, निकाल सकते हो। मैंने कब मना किया यार, एक ही बात है जो मैं करवाऊँगा वो यही तो करवाने वाला हूँ। पर जो पेपर चेक करने वाला है ना भाई साहब, उसको क्या पता कि एक ही बात है, उसको ये नहीं पता कि वो जो फॉर्मूला मैं लिख रहा हूँ उसी से तो ये डेरिवेशन होकर आया, उसको नहीं मालूम। इसलिए मैं ध्य-, प्यार से करवा रहा हूँ। ओके, तो जो हमने डेरिवेटिव पढ़ा है और उसमें जो ये प्रोबेबिलिटी निकालना, यही आप निकालोगे, जो पढ़ चुके वो पढ़ चुके वो सब सही, अगर शेयर्स की बात करेगा तो। लेकिन जो बात करेगा real, uh, capital project, investment, investment, real option के क्वेश्चन आएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो उसमें प्रोबेबिलिटी ऐसे नहीं निकलेगा, प्रोबेबिलिटी किसी और तरीके से निकलेगा और वो मैं निकालने जा रहा हूँ। ठीक है सर, तो यही वाला पॉइंट सेवन फाइव निकालने की कोशिश करूँगा। अल्टरनेटिव सर, तो रियल Option में दो अल्टरनेटिव से निकाल रखा, वो दोनों में करवा देता हूँ, फिर बता दूँगा किसमें कैसे करना है। Okay sir.
Alternative one, on the basis of price. अब सुनोगे ध्यान से, आज शेयर खरीदने, खरीदोगे तो कितना मिलेगा? 500। एक साल बाद 600 भी हो सकता, 400 भी हो सकता। अगर मैं कहूँ जो पैसा मुझे एक साल बाद मिलने वाला है, क्या उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो कि यस? और प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा सर, यस। और ये 10% रिस्क फ्री रेट है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कर, ओके, कोई दिक्कत नहीं सर। इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको भी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करते हैं तो हमारा 500 ही आना चाहिए, तभी हम बोलेंगे कि हाँ जी ये जो है ये अब मेरा रिस्क फ्री कैश फ्लो है। बात, बात समझने की कोशिश करना। इसमें हम एक कैश फ्लो, हमने कहा कि यार 600 भी आ सकता, 400 भी आ सकता, इसको मैं डिस्काउंटिंग कर रहा हूँ रिस्क फ्री से। अगर रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कर रहा हूँ तो उसका प्रेजेंट वैल्यू 500 ही आना चाहिए, तभी तो रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कर रहे हो आप। ओके, it means बोलो इसमें रिस्क है कि नहीं है? नहीं है। तो सर इसको और इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे रिस्क फ्री रेट से, तो 500 आना चाहिए। लेकिन प्रोबेबिलिटी क्या रखना है सर? यही तो बात है। प्रोबेबिलिटी प्लीज, ऐसी प्रोबेबिलिटी होना चाहिए, मैं कह रहा हूँ होना चाहिए, ऐसी प्रोबेबिलिटी होना चाहिए यहाँ कि डिस्काउंटिंग करने पर 10% से मेरा कैश फ्लो 500 ही आ जाएगा, तब मैं कहूँगा कि ये जी रिस्क फ्री है। ठीक है, बाकी लॉजिक मैं आपको डेरिवेटिव में समझा चुका हूँ सारी चीजें। ओके, तो मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ? मैं निकालने की कोशिश रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, ऐसी प्रोबेबिलिटी जिससे मल्टीप्लाई करने पर और रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करने पर आंसर 500 ही आना चाहिए। तो प्रोबेबिलिटी क्या है वो मुझे नहीं मालूम, चलो तो वो निकालते हैं। तो कितना आना चाहिए आंसर? 500।
फ्यूचर में कितना आ सकता है? 600। इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे? प्रोबेबिलिटी से, या फिर कितना आ सकता है? 400। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1 माइनस प्रोबेबिलिटी से। ये प्रोबेबिलिटी कौन सी वाली प्रोबेबिलिटी है? रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। और डिस्काउंटिंग करना है तो डिस्काउंटिंग किससे करेंगे? 1.1। That's it. तो सर ये आ गया 550, ये आ गया 600 पी, 400 4 पी, यहाँ जाके minus 150 is 200 P. तो P is equal 150 200 point seven five. और कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए, ये डेरिवेशन ऑलरेडी, ऑलरेडी ये डेरिवेशन ऑलरेडी आपकी कॉपी में है, मैं करवा चुका हूँ। डेरिवेटिव खोलोगे तो ये डेरिवेशन आपको मिल जाएगी। हालाँकि मैंने बोला था नोट करने की ज़रूरत नहीं है, डेरिवेशन आता नहीं है एग्जाम में, पर ब-, आपने माना नहीं था, आपने नोट किया था, मुझे याद है अच्छे से, ठीक है। तो रियल ऑप्शन में आंसर तो उतना ही आएगा। हाँ जी, रियल ऑप्शन में एक इस तरीके से प्रोबेबिलिटी निकाला गया। दूसरा alternate, on the basis of return, इसमें भी प्रोबेबिलिटी यही निकलेगा। सर क्यों टाइम पास कर रहे हो, मजबूरी है, मुझे पास करवाना है। और मैं ये चाहता हूँ कि AFM जो मॉड्यूल है ना, उसमें जिस तरह से क्वेश्चन करवाया गया है सेम उसी तरह से मैं आपको करवा दूँ। हालाँकि मैं ये ना भी बताऊँ तो भी भाई ऐसे निकल गया, खत्म करो ना कहानी। पर ये क्यों समझा रहा हूँ यार, आंसर तो वही आएगा 0.75, इसलिए समझा रहा हूँ ताकि आपका नंबर ना कटे भाई, पास हो जाओ अच्छे नंबर। ओके सर, अब सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, अब सुनना ध्यान से।
ये बताइए, हाँ, अगर प्र-, आज कितना पैसा लगाना है शेयर में सर? 500, कितना आएगा? 600। रिटर्न बता सकते हो इन परसेंटेज? 500 लगाकर 600 कमाओगे तो बताओ कितना परसेंटेज कमाओगे? अच्छा, तो मुझे चाहिए रिटर्न if price goes up, तो सर 600 का बेचेंगे, अभी 500 है, डिवाइडेड बाय बेसिक में तो बेस 500 इन तो 20% कमाए, ठीक, okay. Return if price goes down, अगर 400 हो जाता है तो सर 400 हो जाता है तो यस 400 हो जाता है सर, ऐसे में तो लॉस हो जाएगा ना। हाँ तो बताओ ना यार, लॉस ही भी बता दो कितना परसेंटेज। सर 400 माइनस 500 डिवाइडेड बाय 500 200, तो सर माइनस 20% का लॉस। मतलब सर रिटर्न पॉजिटिव 20% भी हो सकता है, नेगेटिव 20% भी हो सकता है। मेरा ये कहना कि रिस्क फ्री का रिटर्न कितना है, तो रिस्क फ्री का रिटर्न 10% है। तो बस मैं ये कह रहा हूँ कि यार इन दोनों को अगर मैं, दोनों का ध्यान से मैं जो बोलने जा रहा हूँ, इन दोनों को, सॉरी, इन दोनों को किस प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करूँ कि मैं, मुझे रिटर्न कितना चाहिए। मुझे रिटर्न तो 10% चाहिए। It means मेरा जो रिटर्न है वो रिस्क फ्री होना चाहिए। वही तो हमने बाइनोमियल में पढ़ा, पूरा की पूरा बाइनोमियल में रिस्क फ्री की बात हुई है। It means ये भी रिटर्न है, ये भी रिटर्न है। इसको कोई प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करूँ, इसको, इसका जो वेटेड एवरेज करूँ, सर वेटेड एवरेज बोलना अच्छा नहीं है, कोई बात नहीं, किस प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करूँ कि आंसर 10% आ जाए। हो सकता है मुझे प्रोबेबिलिटी चाहिए रिस्क न्यूट्रल, मतलब 10 लाना है। यस, क्या इसमें रिस्क है? नहीं सर, रिस्क फ्री है। तो ये भी क्या आना चाहिए, ये भी 10 ही आना चाहिए। बस प्रोबेबिलिटी पता करना है, और वो प्रोबेबिलिटी वो वाली प्रोबेबिलिटी नहीं है जो चलती है यार बूम में ये आपका क्या सोचना वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है कि प्रोबेबिलिटी रिस्क न्यूट्रल होना चाहिए। रिस्क न्यूट्रल का मतलब ऐसी प्रोबेबिलिटी जिससे आंसर रिस्क फ्री आ जाए। तो चलो सर करते हैं फिर, दिक्कत क्या है।
ट्वेंटी, कुछ लोग पॉइंट टू जीरो भी लिखते हैं, हम ट्वेंटी लिखते हैं। ट्वेंटी इंटू पी प्लस ये माइनस ट्वेंटी है, minus twenty one minus P is equal to eight. कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। मैथ्स कैसा आप लोगों का? सब गंदा है बिल्कुल। तो twenty P plus minus minus हो जाएगा, minus twenty minus minus plus plus twenty P eight. ये आपको मैथ्स आता है ना यार? Yes sir, okay. Sir twenty twenty जुड़ जाएगा तो ये फोर्टी पी आ गया और ये माइनस उधर जाके प्लस हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो P is equal to eight by forty, twenty eight by forty, तो ये आ गया पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन फाइव आना चाहिए, मतलब कहीं गड़बड़ है। अच्छा ये एट ही तो गलत लिखा, सॉरी एट की आदत हो गई है, टेन। ओके सर, तो ये थर्टी हो जाएगा, तो sir thirty by forty, point seven five. Live नहीं रहते हो ना आप तो ये सब समस्याएँ आती हैं। Okay point seven. Okay sir, बात समझ में आ गई हम लोगों को। अब कंक्लूजन पे पहुँचे क्या? यस, कंक्लूजन करें, फाइनल करें कि यार हमको कैसे करना। अभी हमने ये नहीं समझा कि क्या रियल ऑप्शन है क्या है, बस हमको ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं रियल ऑप्शन में भी रिस्क न्यूट्रल टाइप का आएगा। अगर रिस्क न्यूट्रल टाइप का आएगा तो हमको प्रोबेबिलिटी निकालना है। अगर प्रोबेबिलिटी निकालना है तो सवाल ये है कि प्रोबेबिलिटी ऐसे निकालना है या फिर एस, या फिर प्राइस को देखकर निकालना है कि रिटर्न को देख के निकालना। पहली बात, रियल ऑप्शन में एकाध क्वेश्चन में ऐसे प्राइस को देखकर निकाला गया होगा। सारे के सारे क्वेश्चंस में जो प्रोबेबिलिटी निकाला रिस्क न्यूट्रल, वो रिटर्न को, को बेस लेकर निकाला। It means real option के क्वेश्चंस में ऐसे प्रोबेबिलिटी नहीं निकालेंगे। जो स्टॉक्स का हम स्टॉक का ऑप्शन पढ़ रहे थे ना, उसमें चल जाएगा। तो सर रियल ऑप्शन में प्रोबेबिलिटी ऐसे भी नहीं निकालेंगे, एक आध क्वेश्चन में निकाला होगा तो हम कैसे याद रखेंगे। हम इसी तरीके से प्रोबेबिलिटी निकालेंगे ऑन किसको बेस रखकर, रिटर्न को बेस रखकर, ठीक है। ओके सर, तो यहाँ तक हमको बात समझ में आई।
हमारे लिए रियल ऑप्शन के लिए ये इंपॉर्टेंट है। अभी स्टार्ट नहीं करवाया हूँ रियल ऑप्शन, ठीक है, ओके। तो टोटल मिलाकर मुझे आपको बाइनोमियल रिवाइज करवाना था। रिवाइज एक्चुअल में रिवाइज नहीं करवाना है, एक्चुअल में कुछ नई चीजें डालना था। तो पहली चीज मैंने डाल दी आपको क्या करना है। अब दूसरा काम और है, और एक एग्जाम्पल, और उसके बाद काम खत्म। उसके बाद हम पहुंच जाएंगे रियल ऑप्शन पे, कॉन्सेप्ट करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, खत्म हो जाएगी। हाँ जी, लिखोगे एग्जाम्पल नंबर टू, याद रखना एग्जाम्पल नंबर टू, और यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूँ dividend paying stock, dividend paying stock. Okay, तैयार हो? यस। मान लो आज शेयर की प्राइस है पाँच सौ पचास, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बाइनोमियल है तो दो पॉसिबल प्राइस हो सकती, या तो सिक्स हंड्रेड हो सकती, वही वाला ले लेते हैं, या तो कब की बात है, एक साल बाद की, ठीक है सर। सर ऑप्शन कौन सा है? कॉल, एक्सरसाइज प्राइस कितना है? फाइव सिक्स, सेम क्वेश्चन ले रहा हूँ, पाँच सौ साठ। Okay, but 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 इस क्वेश्चन में है कि अगर हम शेयर खरीदते हैं तो हमें अनुमान है कि एक साल बाद डिविडेंड मिलेगा। ओहो, एक नई चीज आई और एक नई चीज आई और वो चीज आई Expected dividend per share year end, और सर कितना मिलेगा? Rupees fifty five. चाहे प्राइस सिक्स हंड्रेड हो चाहे फोर हंड्रेड हो, हमें फिफ्टी फाइव मिलेगा अगर हम शेयर खरीदते हैं। सर पहली बात है, क्या हम शेयर खरीद रहे हैं? नहीं। जब शेयर खरीद ही नहीं रहे तो क्यों टाइम पास कर, हम तो ऑप्शन खरीद रहे हैं ना, और ऑप्शन खरीद रहे हैं तो ऑप्शन की बात, बात करो ना यार। डिविडेंड से क्या लेना देना सर, डिविडेंड से क्या लेना देना? आप कह रहे हो कि अगर एक साल बाद होता तो छह सौ रुपए का डिविडेंड मिल जाएगा फिफ्टी फाइव, यस, और शेयर बेच देगा सिक्स हंड्रेड का, बिल्कुल सही, एग्री है सर, हम एग्री है। सवाल है सर, हम आपसे ये पूछ रहे हैं, आर भी बता दीजिए सर, और आर कितना परसेंट ले लेता हूँ, आर टेन परसेंट ही ले लेते हैं, ओके सर, आर ले लेते। अब, अब सुनोगे ध्यान से, डिविडेंड के होने ना होने से ऑप्शन वैल्यू से क्या लेना देना सर? अगर डिविडेंड मिलता, बहुत बारीकी से समझना, अब यहाँ डेरिवेटिव समझने वाली बात है सर। अगर हम कॉल ऑप्शन खरीदते हैं तो जो भी शेयर खरीदेगा उसको फिफ्टी फाइव रुपए डिविडेंड मिल जाएगा, that's it, हम एग्री है। लेकिन सर हमको उससे क्या लेना देना, एक साल बाद शेयर छह सौ का हो जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। हम जो ऑप्शन खरीद रहा है उसको मिलेगा तो चालीस ही सी यू, आप डिविडेंड लिखकर करोगे क्या, मिलेगा तो चालीस ही, यस, और सर सी डी ये तो जीरो हो जाएगा, बात खत्म। सवाल है प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी में दिक्कत है, प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे? और मैंने बताया रियल ऑप्शन में किस बेसिस पे निकालोगे सर, वो रिटर्न के बेसिस पे। तो अब दो तरीके, दोनों तरीके समझा दूँगा, पर हमको कैसे करना वो भी समझा दूँगा, बिल्कुल ध्यान से समझना, और दोनों तरीके काम आएँगे। अगर हम शेयर खरीदते तो क्या हम रिटर्न निकाल सकते हैं? हाँ सर, निकाल, निकाल सकते हैं। तो पहला काम है कि हम रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालें, रिस्क न्यूट्रल Risk neutral probability. और सर किस बेसिस पे निकालेंगे? आर माइनस डी, उससे अब मैं कभी नहीं निकालूँगा, रियल ऑप्शन में तो नहीं निकाल रहा। तो सर कैसे निकालोगे फिर? मैं हमेशा रिटर्न कैलकुलेट करूँगा। अब समझदारी से बताना मुझे, अगर मैं शेयर खरीदता आज तो कितने का खरीदा? 550, यस 550। और फ्यूचर में कितना मिलता? 600 शेयर बेचने पे, और डिविडेंड भी तो मिलता, और डिविडेंड कितना मिलता? 55। क्या परसेंटेज ऑफ रिटर्न निकल सकते हो? हाँ सर निकल सकता है। Return if price goes up, तो सर एक तो 600 माइनस 550, सर 600 ये मिलेगा, हाँ, प्लस 55 डिविडेंड भी तो मिलेगा। अगर हम शेयर खरीदते हैं, हमें रिटर्न किसका निकालना, हमें शेयर का निकालना। ओके, और लगा कितना आ रहा है? 550, और डिवाइडेड बाय क्या जाएगा? 550, 200, परसेंटेज निकल जाएगा। 655 माइनस 550 डिवाइडेड बाय 550 इंटू 100, तो सर ये 19.09% के आसपास है। ठीक है, तो 400 ये मिलेगा और डिविडेंड का 55 मिलेगा। लगा कितना आ रहा है? 550 डिवाइडेड बाय 550 इंटू 100, तो 17.27 माइनस में आ गया। ठीक है, ओके यार इन दोनों को मिलाकर हमें आर कितना चाहिए? 10। तो क्या पी निकल सकता है?
Sir nineteen point zero nine two P plus minus है, minus seventeen point two seven one minus P is equal to आना कितना चाहिए, टेन। ठीक है, ठीक है सर, सॉल्व कर लेते हैं। Nineteen point zero nine P plus minus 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 seventeen point two seven minus minus plus plus seventeen point seven P equal to ten. Agree हो ना? बाकी मैथ्स तो आपका ज़्यादा अच्छा होगा मस्त। अब सर ये और ये प्लस हो जाएगा, nineteen point zero nine plus seventeen point two seven, तो thirty six point three six P is equal ten plus seventeen point two seven. तो सर ये आ गया twenty seven point two seven, तो P is equal to seven point two seven divided by thirty six point six. तो सर आंसर पॉइंट सेवन फाइव। ओहो वाओ, पॉइंट सेवन फाइव। सर ऐसे ही तो कुछ आया था यार पिछले क्वेश्चन में, यहाँ आ गया पॉइंट फाइव और यहाँ आ गया पॉइंट टू फाइव। ओके, अभी और समझाऊँगा। तो सर अब, अ, वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाल सकते हैं कि हाँ जी। अब बचा क्या क्वेश्चन, जीरो इज इक्वल टू, याद रखना यहाँ फोर्टी ही लिखना है, यहाँ डिविडेंड से हमको कोई लेना देना, लेना देना नहीं, हम तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाल रहे हैं। अगर ऑप्शन खरीदते तो डिविडेंड से यहाँ कोई पे ऑफ में कोई लेना देना नहीं। ओके, फोर्टी इंटू पॉइंट सेवन फाइव प्लस जीरो इंटू पॉइंट टू फाइव, फोर्टी, पाँच सौ साठ लिया हूँ इस बार, है ना। ओके, डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन जीरो, twenty seven point two seven.
That's it, कुछ था नहीं। मतलब सर सारी कहानी ये है कि बिल्कुल सिंपल है, अगर डिविडेंड पेइंग स्टॉक होगा तो ऑप्शन में कोई लेना देना नहीं है। यस, ऑप्शन से तो कोई लेना देना नहीं है, बस इतना है कि जब हम प्रोबेबिलिटी निकालेंगे और जब रिटर्न निकालेंगे तो हमको वो डिविडेंड लेना होगा। यस, ओके। हालाँकि बहुत सारी किताबों में दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन करवाया गया, सर वो भी करवा दो ना प्लीज़। यस, वो भी करवाना जरूरी है क्योंकि आगे आएगा बीएसएम, और बीएसएम में जरूरत पड़ेगी, तो समझो उस बात को। सर हमें करना कैसे ये बता दो, क्या आपको करना ऐसे ही है, मैं और एक तरीके से समझा रहा हूँ। सर इतना याद कैसे रहेगा भाई, CA Final में हो याद तो कर रखना ही पड़ेगा। सुनोगे ध्यान से। एक और कॉन्सेप्ट आता है कि यार जब भी डिविडेंड दिया है तो डिविडेंड का ऑप्शन से तो कोई लेना देना है नहीं। यस, तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो है ये क्या है सर, ये स्टॉक का प्राइस है, ये स्टॉक का आज का प्राइस है कितना, बीस फाइव हंड्रेड, नहीं फाइव हंड्रेड नहीं, फाइव फाइव। तो हम लोग क्या करते हैं यार, एक काम करो ना, सबसे अच्छा, सबसे अच्छा तरीका बीएसएम में आया था एक क्वेश्चन, याद करो, एक क्वेश्चन था जिसमें डिविडेंड था, बीएसएम में आया था। तो सर डिविडेंड जो मिलने वाला है उसका प्रेजेंट वैल्यू हम स्टॉक में से माइनस कर देते हैं। करवाया हूं, पता नहीं यार आपको याद होगा कि नहीं। हाँ सर याद आया, याद आया, क्योंकि यार ऑप्शन में डिविडेंड तो मिलेगा नहीं। यस, तो हम क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम लोग stock price after dividend adjustment हम ऐसा निकाल लेते हैं। मतलब मैं आपसे ये बोला था कि यार 550 है, डिविडेंड कितना मिलने वाला है पचास रुपए, इसका प्रेजेंट वैल्यू 1.10 से डिस्काउंटिंग कर देंगे। नहीं पचास नहीं 55 है क्या, 55, 55, सॉरी 55 डिवाइडेड बाय 1.10 करेंगे, स्टॉक का वैल्यू आ गया 500। मतलब हमने डिविडेंड को उड़ा ही दिया, ना रहेगा बास ना बजेगी बांसुरी।
बस फिर तो खत्म, फिर सब जगह से डिविडेंड हटा दो, अब हमको कोई मतलब नहीं है डिविडेंड से। अब हम बाइनोमियल ट्री बनाते हैं तो यहाँ 550 नहीं लिखेंगे, अब लिखेंगे 500 और, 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 और उसके बाद यहाँ और यहाँ ये प्राइस तो दिया है कितना 600 और ये कितना जाएगा 400। एक ये भी तरीका है। <coughs> तो सर ये तो ये वाला हो गया, यस ये तो ये वाला सारी चीजें हो गई 500। अगर मैं कहूँ यही वाली बाइनोमियल ट्री हो गई, यस पूरी की पूरी, तो आंसर तो वही आएगा, चाहो तो आप कर लेना बाद में, और आर तो आपको पता ही है। तो सर आंसर कितना आ जाएगा, आंसर 0.75 यहाँ जाएगा और 0.25 यहाँ जाएगा। रिस्क नहीं हो, मैं करवा नहीं रहा हूँ यार, ये तो आ जाएगा आपसे। कहना का, कहने का उद्देश्य क्या है, कहने का उद्देश्य सिंपल है कि जब भी डिविडेंड दिया है तो दो तरीके करने के। पहला तरीका डिविडेंड को कंसीडर करो और डिविडेंड को यहाँ डिविडेंड के हिसाब से रिटर्न निकालो। दूसरा तरीका डिविडेंड को उड़ा ही दो, सब तरफ से उड़ा दो, that's it. और ये मैंने उड़ा दिया। और बीएसएम में जो एक क्वेश्चन है स्टॉक के वैल्यूएशन का, बीएसएम में स्पेशली, उसमें हम याद करो एक क्वेश्चन था जिसमें डिविडेंड था 2 महीने बाद, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल के हमने स्टॉक के प्राइस से माइनस कर दिया। पर हम रियल Option में कैसे करेंगे सर, प्लीज ये भी बता दो। हम कभी भी ऐसे नहीं करेंगे रियल Option के क्वेश्चन में। अगर डिविडेंड है तो डिविडेंड को भी कंसीडर करके रिटर्न निकालेंगे, हालाँकि प्रोबेबिलिटी एक ही आएगी, चाहे ऐसे कीजिए चाहे ऐसे कीजिए। ओके, तो अब हम लोग तैयार हो चुके हैं, इसलिए बोलो रियल Option के लिए। तो भगवान का नाम लेते हैं और स्टार्ट करते हैं रियल Option. ठीक है, 2 मिनट में। चलो जी, अब आ जाए रियल Option पे। हाँ सर, हो जाए, खत्म करे कहानी। तो अब बेसिकली अब बात है रियल Option. और अच्छा ये है कि मैं एग्जाम्पल से समझाऊं, ऐसे तो समझ में आएगा नहीं, ऐसे तो प्रैक्टिकली बहुत सारी बात बोल दूँगा कि यार फार्मास्यूटिकल कंपनी कुछ महीने कुछ साल रिसर्च करती है और फिर बहुत सारे एक्सेट्रा, वो काम की चीज़ नहीं है। ठीक है, ठीक है, हम्म, तो कुछ लिखवा नहीं रहा हूँ, एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, एग्जाम्पल से ही सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि क्या है। ठीक है सर। और मान के चलो कि कुछ नया नहीं पढ़ रहे हो, सब आता है आपको, सब आता है, बस मुझे एक बार आपको घटनाएँ दिखानी है। एक बार मैं आपको घटनाएँ दिखा दूँगा कि देखो भाई ऐसा ऐसा है, क्योंकि कैपिटल बजटिंग आपको आता है, डेरिवेटिव आपको आता है, तो फिर इसमें रखा क्या है। ठीक है सर, दिखाइए क्या है। तो पहला एग्जाम्पल ले रहा है, एग्जाम्पल नंबर वन। टोटल मिलाकर दो तीन एग्जाम्पल करवाऊँगा, ओके। उसके बाद क्लास ओवर करेंगे, कॉन्सेप्ट सारे हो चुके होंगे, और उसके बाद जो क्वेश्चंस होंगे वो अगली क्लास में हो जाएँगे। बस दो Classes में शायद खत्म हो जाएगा, या ज़्यादा से ज़्यादा बीएसएम के लिए लगे। कुछ एग्जॉटिक Option वगैरह भी है, कुछ इलेक्ट्रिसिटी डेरिवेटिव है, वो थियोरेटिकल है, वो भी डिस्कस कर, ठीक है। तो मेरे साथ साथ लिखना है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट सब लैक्स में है ना, पाँच सौ लाख रुपया, सब लैक्स में करूँगा, यहाँ बार बार लैक्स नहीं लिखूँगा। पाँच सौ लाख रुपया लगाना है। हम किसी प्रोजेक्ट में फाइव हंड्रेड लैक्स लगाना चाहते हैं, ठीक है जी। Cash inflows year one, year three, और हमारी उम्मीद है कि जो प्रोजेक्ट है वो तीन साल तक चलेगा, और फर्स्ट ईयर में आएगा थ्री हंड्रेड लैक्स, सेकेंड ईयर में आएगा वन फिफ्टी लैक्स, और थर्ड ईयर में आएगा हंड्रेड लैक्स, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब सर जिससे डिस्काउंटिंग करना, weighted average cost of capital ten percent per annum. Calculate NPV. Sir ये क्या बच्चों टाइप का काम करवा रहे हो? हाँ बेटे मुझे ना बेसिक से चीज़ें उठानी है, इसलिए मैं बच्चों टाइप, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं। हाँ सर एनपीवी तो हम बचपन से निकाल रहे हैं।
NPV 300, NPV आता है ना भाई निकालना, 1.10 power 1 plus 150 divided by 1.1 power 2 plus 100 divided by 1.2 power 3 और माइनस 500 lakhs equal to M plus 150 दो बार equal to M plus 100 तीन बार equal to M plus minus 500। तो सर ये आ गया एनपीवी नेगेटिव 28। तो एनपीवी नेगेटिव आ रहा है, क्या हमें प्रोजेक्ट रिजेक्ट कर देना चाहिए? यस, हमें प्रोजेक्ट रिजेक्ट कर देना चाहिए। हमने पढ़ा हुआ है अच्छे से कि सर एनपीवी नेगेटिव आएगा तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट कर देना चाहिए। पर अब मैं कुछ चीजें बताने जा रहा हूं, अभी तक कुछ नहीं। सवाल ये है कि ये जो प्रोजेक्ट है ना, इसमें पैसा लगा तो रहे हैं हम 500 लाख रुपए और 3 साल बाद इलेक्शन है, ओके, और हमें ऐसा लग रहा है सर कौन सा प्रोजेक्ट है, अच्छा कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी का है, और 3 साल बाद, सिर्फ 3 साल तक ही कमा पाएंगे, 3 साल बाद गवर्नमेंट उन दवाइयों पर बैन कर सकती है, ऐसा उम्मीद है। अच्छा सर, यस गवर्नमेंट चेंज होगी, सुनोगे सुनोगे ध्यान से कहानी। या फिर ऐसा हो सकता है 3 साल बाद हम जिस गवर्नमेंट को कह रहे हैं, सोच रहे हैं कि यार ये वाली गवर्नमेंट आएगी, अगर ये वाली गवर्नमेंट आती है जिसका हमारा अनुमान है, तो हो सकता है बैन ना हो और हो सकता है उस पर हमें सब्सिडी मिल जाए। It means 3 साल बाद और जो काम है जो चल रहा था 3 साल बाद और लगाएंगे प्लांट, और ज्यादा और इंस्टॉ लगाएंगे और कमाएंगे। लेकिन जो हम कर रहे हैं, हो सकता है 3 साल बाद सब्सिडी ना मिले, अनुमान है कि सब्सिडी मिल जाएगी, 3 साल बाद सब्सिडी ना मिला, 3 साल बाद हमें, अ, टैक्सेस ज़्यादा लग जाए, तो टैक्सेस ल-, ज़्यादा लग जाए तो हो सकता है it means जो प्रोजेक्ट हमने अनुमान लगाए वो 3 साल तक है, हम पैसा अभी लगाने को तैयार है 500 लाख, ठीक 3 साल बाद हमारे पास 2 ऑप्शन है, या तो हम जो चाह रहे हैं वो गवर्नमेंट आ जाए, टैक्सेस कम हो जाएंगे तो हम और पैसा लगाएंगे, आगे भी जा सकते हैं, और अगर गवर्नमेंट जो सोच रहे हैं वो नहीं आई तो टैक्सेस ज्यादा लगेंगे, कैश इनफ्लो कम आएगा। बस दो सिचुएशन है, लेकिन 3 साल के एंड में हमें और पैसे लगाना पड़ेगा।
तो सर आज स्टार्ट करें, कर सकते हो, और तीन साल बाद ऑप्शन है आपके पास। अच्छा, तो अगर मैं कहूं कि तीन साल बाद, तीन साल बाद क्या हो सकता है वो भी एक बार सोच लेते हैं ना यार। अभी हमने जो कैश फ्लो की बात किया वो कौन से, तीन साल तक बिना ऑप्शन को कंसीडर किए। अब तीन साल बाद क्या होगा सुनोगे ध्यान से। ओके, सिनारियो बता रहा हूं मैं आपको। सर आज कहाँ हैं हम, एक ट्री टाइप का बना रहा हूं। आज हमने 500 लगाया, ओके, फर्स्ट ईयर में कितना आएगा सर? 300 आएगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है जी। सर फिर कितना आएगा? 150 आएगा, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। और सर फिर कितना आएगा? ये मैं लिखवा नहीं रहा हूँ लैंग्वेज, 100 आएगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, मैं लैंग्वेज नहीं लिखा रहा हूँ, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर। ये फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर है, लगा दिया पैसा, तीन साल हो गए। हम जानते अगर कोई अभी हमसे बोलेगा कि प्रोजेक्ट करना चाहिए तो नहीं करना चाहिए, पर अब हम सोच रहे हैं कि तीन साल बाद क्या हो सकता है। तीन साल बाद इलेक्शन के बाद, तो तीन ही साल का क्यों प्रोजेक्ट किया? क्योंकि जिस जितना हम पैसा लगा रहे हैं ना, उससे हमें तीन साल तक पैसा आएगा। जितना हम पैसा लगा, पाँच सौ लाख ही तो लगा रहा है, तो उससे कमाएंगे तो तीन साल तक ही कमाएंगे। लेकिन अगर उसके बाद भी अगर काम जारी रखना है आपको तो आपको और पैसे लगाना। और तीन साल बाद पूरा खेल किसका है? गवर्नमेंट का। अब सुनोगे ध्यान से, सर कितना लगाना पड़ेगा बेटे? तीसरे साल के एंड में कम से कम आपको इन्वेस्टमेंट करना। सर ऐसे ही लिखना है कि हाँ जी इन्वेस्टमेंट एक हजार लाख करना, बाप रे, एक हजार लाख, ठीक है। सर तीसरे साल के एंड में हमें पता लग जाएगा कि गवर्नमेंट कौन सी आने वाली है। तीसरे साल के एंड में दो पॉसिबिलिटी, एक हजार लाख। सर क्या पॉसिबिलिटी? अगर हम जो सोच रहे हैं वही गवर्नमेंट आती है, मतलब टैक्सेस में हमको छूट मिल जाती है, तो वो जो कैश इनफ्लो आएगा, कैश इनफ्लो आएगा वो आएगा 120 लाख पर एनम फॉरएवर। वाह, तो यार अब मैं यहाँ थर्ड ईयर में खड़ा हो गया बेटे। अब सोचना है थोड़ा सा, अगर सोचोगे ना तो दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो फिर ये मुश्किल लगने लगेगा टॉपिक। यहाँ खड़ा हूँ, जब यहाँ खड़ा हूँ तो मैं सोच रहा हूँ यार क्या हो सकता है भाई, गवर्नमेंट आ गई, वाह चलो लगाते एक हजार लाख, कितना आएगा बोले 120 लाख पर एनम आएगा फॉर एवर, 120 लाख, ओके। और सर अगर गवर्नमेंट जैसा सोच रहे थे हमारे हिसाब से गवर्नमेंट नहीं आई तो भाई टैक्सेस ज़्यादा लग जाएगा उस कंडीशन में, सब्सिडी वगैरह जो मिलना था वो नहीं मिलेगी। तो फिर जो कैश इनफ्लो है ना वो उतना नहीं आ पाएगा, वो आएगा 80 लाख रुपए per annum for ever. Okay, probability वो मैं बता देता हूँ, हालाँकि हम बाइनोमियल में कुछ और पढ़ेंगे पर अभी मैं यहाँ प्रोबेबिलिटी आपको बता दूँ। तो बताओ 1000 लाख, जब हम यहाँ खड़े हो चुके, 1000 लाख लगाना है, 120 लाख पर एनम आएगा, बोलो लगाओगे कि नहीं लगाओगे सर? तो ये नया डिसीजन हुआ ना, नया डिसीजन नहीं हुआ। 1000 लाख जो पहले से है वो तो है, उसमें और 1000 लाख लगाना, it means वो जहाँ आप पैसा लगाए ना वो खराब नहीं होगा, जो रिसर्च किया वो काम आएगा। यहाँ रिसर्च का काम हुआ था, अब यहाँ काम आने वाला है। ठीक है सर, लगाएँगे फिर तो लगाएँगे तो एनपीवी निकाल सकते, सबको परपेचुअल समझ में आता है ना? यस सर, बताओ एनपीवी कितना आएगा यहाँ? सर एनपीवी आएगा, एनपीवी निकल सकता है ना? ओके, बताओ एनपीवी कितना आएगा सर? 1200 लाख माइनस 1000 लाख कितना है? 120 डिवाइडेड बाय 10%, परपेचुअल है ना यार, 120 डिवाइडेड 1200 लाख माइनस 1000 लाख, तो सर ये आ गया। सर इसको, इसको पीवीसीआई बोल सकते हैं कि यस, पीवीसीआई कितना दिखाई दे रहा है आपको? 1200 लाख। और सर यहाँ पीवीसीआई कितना दिखाई दे रहा है? 800 लाख। तो यहाँ एनपीवी कितना आ गया? 200। ठीक है, हाँ बोलो। हाँ, जब मैं यहाँ खड़ा हूँ मतलब एनपीवी 200 लाख भी हो सकता है सर, प्रोबेबिलिटी भी बोलो ना यार, तभी तो मजा आएगा। इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.7 और इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.3 कि यार गवर्नमेंट अच्छी भी हो सकती है मेरे मुताबिक या फिर मेरे मुताबिक नहीं भी हो सकता। इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.7, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.3। अब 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 सोच समझ के बोलना। मैं यहाँ खड़ा हूँ, अगर गवर्नमेंट मेरे मुताबिक आती है तो पक्का प्रोजेक्ट करूँगा, करूँगा ही करूँगा, करूँगा तो बोलो कितना का फायदा होगा, 200 लाख। अगर मेरे मुताबिक गवर्नमेंट नहीं आती है तो क्या प्रोजेक्ट करूँगा? नहीं। क्यों नहीं करूँगा भाई, लॉस दिख रहा है ना, तो लॉस थोड़ी ना है। It means यहाँ एनपीवी क्या आएगा बेटे, बिल्कुल सोच समझ के बात करना। सर नेगेटिव आएगा, बेकार की बात है, एनपीवी जीरो, बस यही एक चीज है समझने वाली, बाकी कुछ नहीं। अच्छा जब मुझे, जब मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझे मालूम है कि गवर्नमेंट में लॉस होने वाला, तो पैसे क्यों लगाऊँगा भाई, यहाँ पैसे लगाऊँगा। It means NPV 200 lakh भी आ सकता है, एनपीवी जीरो भी आ सकता है। याद है आपको बाइनोमियल में एक पॉजिटिव आता था, एक जीरो आता था, वही चीज मैं यहाँ करवा रहा हूँ। सर अच्छी लैंग्वेज में बोलो, सिंपल लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में बस मुझे इतना बताओ, ध्यान से, अब ध्यान से सर, नाम बोलो, नाम। इसको मैं बोल रहा हूँ exercise price. Okay, exercise price, हालाँकि ये नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा। सर इसको क्या बोल रहा हूँ, स्टॉक का प्राइस, जो फ्यूचर में कैश फ्लो मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू, वही तो होता है प्राइस। तो सर ये स्टॉक प्राइस हो गया और ये भी स्टॉक प्राइस हो गया। ऑप्शन कौन सा है, कॉल। और कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा, जब प्राइस ऊपर जाएगा। मतलब सर 1000 लाख रुपया लगा रहा है, 1000 लाख से ऊपर हुआ तो एक्सरसाइज, 1000 लाख से नीचे हुआ तो लैप्स। यही तो है real option. Okay, it means ये एक प्रकार से कॉल ऑप्शन ही तो है ये। हालाँकि प्रोबेबिलिटी मैंने बता दिया, हम प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, रिस्क न्यूट्रल, इतना मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन सिंपल है, यहाँ बस आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ अच्छे से। ओके, तो इस सिचुएशन में ऑप्शन को कंसीडर करते हुए क्या, क्या वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकल सकता है? वैल्यू ऑफ ऑप्शन देखो एनपीवी निकालने के दो तरीके, क्या मुझे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑप्शन, ये 200 क्या है सर, वैल्यू ऑफ ऑप्शन, क्या प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकल सकता है? यस सर, आराम से सोचते हैं। Present value of call option या वैल्यू ऑफ ऑप्शन बोल सकते हो, रियल ऑप्शन बोल दीजिए। 200 हाँ बोलो, इंटू पॉइंट सेवन, दो सौ दिख रहा है, into point seven plus zero, zero क्यों आया मैं आपको समझा चुका, इंटू पॉइंट थ्री। पर ये सर तीसरे साल के एंड का एनपीवी है ना, हाँ वो मैं कर रहा हूँ ना भाई, चिंता क्यों कर रहे हो। Divided by one point one zero power three, power three क्यों किया आपको पता है। तो दो सौ into point seven divided by one point one zero एक दो तीन, तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन आ गया एक सौ पाँच पॉइंट वन एट फोर। और अब रिवाइज्ड एनपीवी निकाले, अब पूछता नहीं है पर मैं निकाल रहा हूँ सर, पहले एनपीवी नेगेटिव था, इसको कंसीडर करके पॉजिटिव आ जाएगा तो एक्सेप्ट कर लेंगे, मांगा नहीं है पर ये जो नेगेटिव आया था उसमें ये भी जोड़ देंगे तो पॉजिटिव आ जाएगा, पॉजिटिव आएगा तो एक्सेप्ट कर लेंगे। ओके, अगर रिवाइज्ड एनपीवी मांगेगा तो, पर मांगा नहीं, पूछ क्या सकता, कैलकुलेट रिवाइज्ड एनपीवी। ओके सर निकाल ही दो ना, ज़्यादा अच्छा है। पहले था minus twenty eight point one seven four, okay, twenty eight point one seven four बिना कंसीडर करे इसको ऑप्शन को, जब ऑप्शन को कंसीडर कर रहे हैं तो one zero five point one four, तो देखते हैं एनपीवी कितना, one zero five point one eight four minus twenty eight point one seven, seventy seven point zero one positive. और क्या प्रोजेक्ट करना चाहिए? प्रोजेक्ट हमें कर लेना चाहिए। सर एग्जाम में क्या आता है बस इतना बता दीजिए, एग्जाम में ये आता है, ठीक है। हाँ बोलो। अब तो जब वो क्वेश्चन आएगा, मैं क्वेश्चन लिखवा नहीं रहा हूँ भाई, बस समझो, कॉन्सेप्ट समझो, क्वेश्चन तो है आपके पास।
ठीक है सर, एक आइडिया हुआ कि क्या होता है रियल Option. कॉल Option से थोड़ा बहुत समझ में आया कि यार इससे ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, पर हम कॉल Option पुट Option ना भी समझे, एक आम आदमी की तरह समझे तो एनपीवी पॉजिटिव है तो एक्सरसाइज करेंगे, एनपीवी नेगेटिव तो हम प्रोजेक्ट करेंगे ही क्यों। ठीक ठीक है, ओके। और एक एग्जांपल लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू। इसमें भी मैं कुछ लिखवा नहीं रहा हूँ, सीधा सीधा एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, लिखने में बहुत ज़्यादा समय चला जाएगा। प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूँ फाइव हंड्रेड लैक्स, ठीक है सर, कोई समस्या नहीं है। सर कितना कितना पैसा आ सकता है? मैं कह रहा हूँ या तो सिक्स हंड्रेड आ सकता है, फोर हंड्रेड, या तो फोर हंड्रेड आ सकता है फर्स्ट ईयर में, या तो टू हंड्रेड आ सकता है। तो क्या प्रोबेबिलिटी सर, ये सिनारियो जैसा कर रहा है कि हाँ जी, प्रोबेबिलिटी अभी पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, अभी मैं बाइनोमियल पे पहुंचा नहीं हूँ, ठीक है, बाइनोमियल पे पहुंचा नहीं हूँ। Okay sir, point five, point five. और सर सेकेंड ईयर अगर चार सौ आया, अगर पहले साल ज़्यादा आया तो फिर ज़्यादा आएगा, और मुझे उम्मीद है कि सेकेंड ईयर में सिक्स हंड्रेड भी आ सकता है, ठीक है, उसके अलावा फोर हंड्रेड भी आ सकता है, इसके अलावा थ्री हंड्रेड भी आ सकता है, और थ्री हंड्रेड इसको थोड़ा सा मैं हंड्रेड भी आ सकता है और फिफ्टी भी आ सकता है, हंड्रेड भी आ सकता, फिफ्टी भी आ सकता है सेकेंड ईयर में। और क्या प्रोबेबिलिटी है? Point five, point five, point five और पॉइंट फाइव। और सर डिस्काउंटिंग रेट क्या है?
Ten percent. Calculate NPV. Capital budgeting याद है क्या? बोलो हाँ हाँ सर याद है। तो सिंपल क्वेश्चन है, अगर कैपिटल बजटिंग के हिसाब से करो तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, उसमें कुछ है नहीं है। सर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं, यस, और फिर डिस्काउंटिंग कर देते हैं। तो expected cash flow first year का, ये कैलकुलेशन नहीं दिखाऊँगा भाई, इतने तो आप समझदार हो। Four hundred, four hundred into point five M plus और two hundred into point five M plus M R C, sir three hundred. और सेकेंड ईयर का पॉइंट टू फाइव, याद रखना छः सौ आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, पॉइंट टू फाइव होता है, पता है सर हमको। तो छः सौ प्लस चार सौ प्लस सौ प्लस चार divide two eighty seven point five zero. तो क्या एनपीवी निकल सकता है क्या? तो three hundred one point one zero power one plus two eighty seven point five zero divided by one point one zero power two minus five hundred. Sir NPV positive आ रहा है, यस। ये प्रेजेंट वैल्यू आ कितना रहा है, तो देखा जाए तो five one zero point three five hundred. तो सर एनपीवी आ गया टेन पॉइंट थ्री और प्रोजेक्ट को हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। अभी मैंने ऑप्शन की बात नहीं किया हूँ, अभी बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन की, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। अब, अब हमारे पास एक ऑप्शन, अच्छा अब ऑप्शन क्या है वो लिखवा रहा हूँ।
At the end of year one, at the end of year one, the project can be abandonment, मतलब प्रोजेक्ट को आप बेच सकते हो, बंद कर सकते एट रुपीस 125 लैक्स। चाहो तो आप फर्स्ट ईयर के एंड में प्रोजेक्ट को बंद कर सकते हो और कितने में बंद कर सकते हो, 125 लाख रुपए में बंद किया जा सकता है प्रोजेक्ट। ओके, तो सर 125 लाख रुपए में बंद कर सकते हो कब, फर्स्ट ईयर के एंड में। अब जब आपको 400 मिल गया, क्या बंद कर देना चाहिए, या 200 मिल गया, क्या बंद कर देना चाहिए? हमें अगले साल पहुँचना है कि नहीं पहुँचना है? या तो ये प्राइस हो सकता है या तो ये प्राइस, प्राइस हो सकता है। हमें प्रोजेक्ट किस पॉइंट ऑफ टाइम पर बंद करना चाहिए, सवाल इतना है। और ये क्वेश्चन मैंने कहाँ करवाया था, याद करो, गोल्ड माइन वाला क्वेश्चन, यस, कैपिटल बजटिंग में। ठीक है सर, प्रोजेक्ट को बंद कर सकते हैं, पर कब बंद करोगे? दो पॉसिबल चीजें, या तो यहाँ बंद करोगे या तो यहाँ बंद करोगे। सर नोट का नाम दे दो ना, यस सर यहाँ बंद कर सकते हैं, दिस इज नोट, इसको ए बोलूं, इसको बी बोलूं और इसको सी बोलूं। तो सर कंपैरिजन कर लेते हैं, यहाँ बंद करना है तो यहाँ कंपैरिजन करना है तो किसका करना है? मैं यहाँ खड़ा हूँ, फ्यूचर में क्या आ सकता है, 600 आ सकता है, 400 आ सकता है, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल देते हैं। मैं यहाँ खड़ा हूँ, फ्यूचर में क्या आ सकता, 100 आ सकता, 50 आ सकता, इसका प्रेजेंट वैल्यू और विच एवर इज हायर ना यार। हाँ सर, सर निकालते निकालते मजा आ रहा है सर, यस सिंपल है। तो सबसे पहले बात करेंगे note B, note B, okay, present value निकाल ले। सर ये टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल जैसा है वैसे ही है, हालाँकि आपके एग्जाम में तो और सिंपल आता है। ओके, प्रेजेंट वैल्यू तो प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं एक बार, काम खत्म करते हैं। यस, नोट बी के लिए, नोट बी के लिए सर 600 आ सकता है। यस, इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.5। ओके, प्लस 400 भी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.5, पर ये तो एक साल बाद आएगा, उसका क्या कर ले हम लोग प्रेजेंट वैल्यू 1.10। सर 0.25 क्यों नहीं ले रहा बेटे, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, मैं पूरे कैश फ्लो को नहीं, मैं इस नोट के लिए अलग और इसको अलग कर रहा हूँ। ये पाथ वाइज, पता नहीं आपको याद होगा कि नहीं, पाथ वाइज कर रहा हूँ। ओके ओके सर, छः सौ into point five, four hundred into point five, M plus M R C divided by one point one six. तो सर प्रेजेंट वैल्यू है four fifty four point five four, ठीक। जबकि बेचने पे कितना पैसा मिलेगा सर, बेचने पे मिलेगा, कहाँ लिखा था, 125 लाख, इंट्रिंसिक वैल्यू भी बोल सकते हो। यस सर, बेचने अबंडनमेंट, अबंडनमेंट करने पे मिलेगा 125 लाख। क्या करें, बेचे या नहीं बेचे? नहीं सर, नहीं बेचेंगे। तो value of abandonment, value of abandonment इस नोट पे क्या आएगा, जीरो आएगा सर। बात समझ रहे हो ना आप? वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट बोल रहा हूं, बेचने पे क्या मिलेगा, बेचेंगे ही नहीं, zero. Okay, whichever is our, बेचेंगे नहीं सर, आगे बढ़ जाएँगे। ओके सर, इसका मतलब आप समझने की कोशिश कर रहा हूं, ये जो है ना, ये सर ये है क्या, ये है एक्सरसाइज प्राइस तो पच्चीस लाख। 125 लाख में हम बेचने, कॉन्ट्रैक्ट टू सेल, याद है कॉन्ट्रैक्ट टू सेल, बेचने का कॉन्ट्रैक्ट। अगर हमें 125 लाख से ज्यादा मिलने वाला है तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं, ऑप्शन कब एक्सरसाइज करेंगे, जब, अच्छा तो सर ये एक्सरसाइज प्राइस है, यस, और यह स्टॉक प्राइस, और स्टॉक प्राइस का मैंने पहले भी बताया था, फ्यूचर में जो कैश फ्लो मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू। तो सर हम बेचेंगे नहीं, यस, तो यहाँ पे ऑफ क्या आएगा सर, यहाँ तो जीरो आएगा, यस, इट मीन्स यहाँ क्या आएगा, यहाँ वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट, सीधी सीधी बात करो, वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट या वैल्यू ऑफ ऑप्शन बोल सकते हो, वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऑप्शन, वाह मजा आ गया, value of abandonment option is equal to zero. Okay sir, अब नोट सी की भी बात कर लेते हैं। हाँ बिल्कुल बात करते हैं।
नोट सी, अब नोट सी में क्या देखना, नोट सी में हमें देखना प्रेजेंट वैल्यू। फिर से देखें, सौ भी आ सकता है, सौ इंटू पॉइंट फाइव और पचास इंटू पॉइंट फाइव और डिवाइड किससे करेंगे, वन पॉइंट वन ज़ीरो, सौ इंटू पॉइंट फाइव और fifty into point five divided by one point one zero. Sir तो ये आ गया sixty eight point one eight. क्या एक सौ पच्चीस से कम है? हाँ बोलो। हाँ सर एक सौ पच्चीस से कम है। क्या एक्सरसाइज कर लेंगे? यस। अब बेच देंगे सर, क्योंकि बेचने में ही फायदा है। तो सर मतलब प्राइस ज्यादा होगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे, पुट ऑप्शन है, प्राइस कम होगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। तो सर अगर हम ऑप्शन ध्यान में ना रखें तो भी तो बात बन जाएगी, तो भी बात बन जाएगी, डरने वाली बात है नहीं। ओके, तो वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऑप्शन, या तो एक्सरसाइज करेंगे तो हमें फायदा हो जाएगा। बता सकते हो कितने का फायदा होगा? सर सिंपल है, पहले हो रहा था 125, नहीं 125 का बेचेंगे, जबकि यहाँ प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा है तो 68.18। तो सर हमें कितने का फायदा हो जाएगा? 125 माइनस 68.18, तो हमें फायदा हो जाएगा रुपीस fifty six point fifty six point. तो यहाँ क्या आ गया? जीरो। यहाँ क्या आ गया सर? Fifty six point eight two value of option. तो यहाँ का वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकल सकता है कि नो डे का? सर इजीली निकल जाएगा, चलो निकालते हैं। ओके, तो अब हम क्या कर रहे हैं, हम निकाल रहे हैं वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऑप्शन, ये जगह की जरूरत है। वैल्यू ऑफ ऑप्शन लिख देता हूँ ना यार सीधा, अबंडनमेंट ऑप्शन भी बोलते हैं इसको, पुट ऑप्शन भी बोलते हैं। आपका AFM खोलोगे ना तो उसमें अबंडनमेंट ऑप्शन से लिखा है। तो sir zero into point five, zero into point five plus fifty six point eight two into point five और डिवाइडेड बाय कर देंगे वन पॉइंट वन जीरो से, कहानी खत्म।
तो 56.82 into point five divided by one point one zero, तो सर ये आ गया वैल्यू 25.83, रफली निकल रहा हूँ। वैसे एनपीवी कितना सर? वैसे तो एनपीवी आ रहा था 10.33, अगर हम अबंडनमेंट ऑप्शन को कंसीडर ना करें, पर अगर अबंडनमेंट ऑप्शन को भी कंसीडर करें तो एनपीवी अब इतना नहीं आएगा, प्लस होकर रह जाएगा। मतलब अगर कोई मुझसे बोले रिवाइज्ड एनपीवी निकालो तो हम निकाल लेंगे रिवाइज्ड एनपीवी। वो कितना आएगा सर, कितना आएगा? पहले कितना था 10.33 प्लस 25.83, दोनों को ऐड कर देंगे, 10.33 प्लस 25.83 दोनों को ऐड करके आ गया रुपीस 36.1316। 10.33 क्या था बिना अबंडनमेंट ऑप्शन को यूज किए एनपीवी, और अबंडनमेंट ऑप्शन को भी कंसीडर कर रहे हैं तो एनपीवी आ रहा है 36.16। ओके, हाँ बोलो। हाँ सर, कुछ बच्चों का कहना सुनो ना सर, ये हम टाइम पास नहीं करते, गुड, और हम सीधा सुना, उनका क्या कहना, उनका क्या कहना, सुन लो सर, रिसर्च करवा रहे हो? हाँ करवा रहा हूँ, कर लो काम की चीज़। उनका कहना सर, सर सुनो सुनो, अल्टीमेटली और हमारे पास तो ये हो गया ना, आज गया है 500, बिल्कुल एक साल बाद आएगा कितना, कितना आएगा जरा देख ले क्या, यस 400 भी आ सकता है, 200 भी आ सकता है, 400 भी आ सकता है और 200 भी आ सकता है, और आगे तो और कम आएगा तो हम जाएंगे नहीं और बेच देंगे तो 125 भी आ जाएगा, ठीक है। 400 हुआ तो सर आगे जाएंगे, यही मतलब है ना सर, और आगे जाएंगे तो 600 मिलेगा, 400 मिलेगा, 600 मिलेगा, 400 मिलेगा, और इधर आगे जाएंगे सर तो कितना कितना मिलेगा सर, आगे जाने का फायदा नहीं है, जीरो जीरो। अल्टीमेटली यही हुआ ना डिसीजन ट्री। और देखा जाए तो यहाँ पॉइंट फाइव है, यहाँ भी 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 पॉइंट फाइव है। अगर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालो तो 600 इंटू पॉइंट टू फाइव लेना है ना, 600 into point two five M plus और 400 into point two five M plus M R C, इन सबको कंसीडर कर रहे हो तो ये आ रहा 250।
Zero into point two five, zero into सबको कंसिडर किया तो दो सौ पचास। यहाँ की बात करो सर, चार सौ इंटू पॉइंट फाइव, तो तीन सौ पच्चीस, दो सौ तीन सौ इंटू पॉइंट फाइव, और ये आ गया three sixty two point five zero. अब सर अगर हम इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लें सीधा, तो आपका कहने का मतलब है एनपीवी इतना ही आ जाएगा। हाँ मैं वही बोल रहा हूँ, मैं कहाँ मना कर रहा हूँ। देखते sir, three sixty two point five D zero divide one point one zero equal to M plus दो सौ पचास दो बार equal to M plus M R C minus five hundred, तो एन पी आएगा थर्टी सिक्स पॉइंट वन सिक्स। मैं वही तो बोल रहा हूँ आपसे कि आंसर तो उतना ही आएगा, थर्टी सिक्स पॉइंट वन सिक्स। सर एक सिंपल सी बात है कि हमें एग्जाम में क्या आएगा, ये सब बहुत आपने रिसर्च करवा दिया, सब करवा दिया, एग्जाम में क्या आएगा मुद्दे की बात करो बेटे। एग्जाम में क्या आएगा सुनो, एग्जाम में क्या आएगा बिल्कुल ध्यान से समझना। जब आप एनपीवी निकाल रहे, बिल्कुल अब, अब सुनो कि जब आप एनपीवी निकाल रहे ओके, तो यहाँ कुछ प्रेजेंट वैल्यू आया था, यस सर, और कितना आया था प्रेजेंट वैल्यू यहाँ सर, ये आया था पाँच सौ दस पॉइंट थ्री थ्री। सुनोगे बेटे एग्जाम में क्या आएगा, एग्जाम्पल मोस्ट इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्या आएगा वो करवा। Present value of cash inflow today, आज present value of cash inflow क्या ये दिया रहेगा question sir, present value of cash inflow without considering abandonment option पाँच सौ दस पॉइंट थ्री थ्री, ठीक ठीक है सर। उसके बाद बोलेगा present value of cash inflow after one year and probability, 1 year और प्रोबेबिलिटी। सर वो कितना, वो ये बता देगा आपको 454.54। सर 454.54 और इसकी प्रोबेबिलिटी है 0.5, या फिर आएगा 68.18 और इसकी प्रोबेबिलिटी 0.5। क्वेश्चन ऐसे ही रहेगा। ओके, और डिस्काउंटिंग रेट 10% और लिखा रहेगा project can be disposed of, spelling देख लेना, at the end of year rupees 125, calculate value of abandonment option. Value of abandonment option. Sir करना क्या है, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सिंपल। अभी मैं बाइनोमियल पर पहुँचा नहीं हूँ भाई, अभी बाइनोमियल पे पहुँचा नहीं हूँ। ओके, तो सर करना क्या, present value of cash inflow यहाँ कितना है सर, 510.33। अभी ये है एस जीरो मान के चलो, क्या हो सकता है, दो पॉसिबिलिटी, क्या क्या हो सकता है, क्या क्या हो सकता है। कैश इनफ्लो आ सकता है 454.54 या आ सकता है 68.18। Cash inflow present value of cash, probability कितना है सर पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव, एक्सरसाइज प्राइस कितना है वन ट्वेंटी फाइव, और अबंडनमेंट ऑप्शन मतलब पुट ऑप्शन, बेचने का ऑप्शन, या फिर, अ, पुट ऑप्शन नहीं भी समझ में आता, ये भी समझ में नहीं आता, तो सिंपल सी बात है बेचोगे कब, जब कम पैसा आएगा। तो यहाँ पे ऑफ जीरो और यहाँ निकाल सकते हो कितना, तो one twenty five minus sixty eight point one eight, तो सर ये आ गया पे ऑफ fifty six point eight two. तो वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऑप्शन निकाल लीजिए। तो सर क्वेश्चन ऐसे आएगा कि हाँ बेटे उतना नहीं आएगा जो मैंने पिछले एग्जांपल में करवाया था। तो zero into point five plus fifty six point eight two into point five और divided by one point one zero, answer आ गया। तो सर ये आ गया twenty five point eight three. अब एक काम करते हैं, एक एग्जांपल कर लेते हैं जिसमें अबंडनमेंट ही कर रहा हूँ, अभी टाइमिंग ऑप्शन पे नहीं पहुँचा हूँ, तो पहले इस पे एक एग्जांपल कर लेते हैं। एक आपके AFM का क्वेश्चन करवा देता हूँ जो स्टडी मैट में है, एक होमवर्क दे देता हूँ, दो ही क्वेश्चन है, उसके बाद क्लास ओवर करते हैं, बचा हुआ अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो पहले वो एक एग्जाम्पल और लेते हैं। चलो लास्ट एग्जाम्पल कर ले, यस सर, उसके बाद, उसके बाद क्वेश्चन बनाते हैं बस। तो क्या पढ़ रहे थे हम, अबंडनमेंट ऑप्शन। अबंडनमेंट में अब क्या कर रहा है, अब एग्जाम्पल कर रहा है लास्ट, और उसमें मैं बाइनोमियल इंक्लूड करूँगा, ठीक है सर। लिखोगे example, present value of cash inflows, okay, without abandonment option. Present value का मतलब आज का, तो फाइव हंड्रेड लैक्स, पाँच सौ लाख, ठीक है, पाँच सौ lakh. After one year present value of cash flow increases by 30% and decreases by हाँ ले ले 30 ले ले, थोड़ा सा अलग 35%। ठीक है, एक साल बाद जो present value of cash inflow है ना, 500 लाख से या तो 30% इंक्रीज हो जाएगा या तो 35% डिक्रीज हो जाएगा एक साल बाद। ओके, रिस्क फ्री रेट 8% पर एनम, 8% लिया। Okay, and after 1 year project can be dispose of या terminated at rupees 385। ठीक है जी, ठीक। Calculate value of abandonment option या वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन। एक तो अबंडनमेंट ऑप्शन करवाना है मुझे और एक टाइमिंग ऑप्शन करवाना है, बस, मतलब कॉल ऑप्शन खत्म। हाँ, अपना AFM का स्टडी मैट देखोगे ना तो बिल्कुल आपको दिखेगा कि हाँ सर वही तो सीक्वेंस है, उसी सीक्वेंस में लिखा हुआ है जिस सीक्वेंस में मैं पढ़ा रहा हूँ। अबंडनमेंट ऑप्शन को कौन सा ऑप्शन बोलते हैं? Put option. पर फिर भी सर इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे? सबसे पहला काम होगा कि आप बनाओगे binomial tree. Sir binomial tree भी, बाइनोमियल का क्वेश्चन है, यस। क्या प्रोबेबिलिटी दी हुई है? नहीं। तो काम किससे करना पड़ेगा? Risk neutral probabilities, value of option ही तो निकालना। और बोल भी रहा कि एक साल बाद या तो बढ़ेगा या तो गिरेगा। पहला काम क्या होगा? Binomial tree.
बोलो आज कितना है? Sir 500। Present value of cash inflow है, ठीक, ओके। सर एक साल बाद क्या हो सकता है? दो पॉसिबिलिटी है, या तो थर्टी परसेंट से बढ़ेगा, थर्टी परसेंट से बढ़ेगा तो सर पाँच सौ plus thirty percent six fifty, या तो थर्टी फाइव परसेंट से डाउन होगा, पाँच सौ minus thirty five percent three twenty five. बेचने पर कितना मिलेगा? <coughs> सर थ्री एटी फाइव, मतलब यार थ्री एटी फाइव से कम आएगा तो एक्सरसाइज हो जाएगा। अगर फाइव सिक्स फिफ्टी मिल रहा है प्रेजेंट वैल्यू तो क्यों बेचेंगे, कम होगा तभी तो बेचेंगे। तो यहाँ का पे ऑफ जीरो और यहाँ का पे off sir three eighty five minus three twenty five sixty बस। और sir rate of interest risk free से डिस्काउंटिंग करना है आठ परसेंट, लेकिन बस दिक्कत क्या है, मैंने रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी नहीं, तो सर रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालना पड़ेगा कि yes. Point number two, risk neutral probability, और रिटर्न वाले तरीके से निकालेंगे। रिटर्न तो मालूम है thirty thirty percent plus thirty five percent minus, तो सर थर्टी पी बिल्कुल और minus thirty five one minus P is equal to eight. ठीक है सर, बात समझ में आती है, आप समझा चुके हो। थर्टी पी प्लस माइनस क्या हो जाएगा, minus thirty five minus minus plus thirty five P eight. तो सर थर्टी माइनस थर्टी फाइव नहीं, ये तो प्लस हो जाएगा, तो सर ये सिक्सटी फाइव पी हो जाएगा और ये उधर जाकर ऐड हो जाएगा, thirty five plus eight forty three, तो P is equal to Forty three divided by sixty five, point six six one ले लेते ठीक है सर। तो यहाँ जाएगा point six one, one minus point six six one, point three nine. Point number three, value of abandonment option, value of abandonment option या पुट ऑप्शन। तो sir value is equal to zero into point six six one, six six one plus sixty into point three three nine divided by one point zero eight. तो sixty into point point three three nine divided by one point zero eight, तो आंसर आ गया एटीन पॉइंट एट। बस भाई नहीं पूछते, ठीक है। तो डरने वाली कोई बात नहीं है, कुछ अमेंडमेंट्स नहीं है, जो अमेंडमेंट्स है वो ये है और मैं यूट्यूब में डाल दूँगा, ठीक है। बस इतना ही पूछेगा। तो सर ये तो था एग्जाम्पल, क्वेश्चन हो जाए। इलस्ट्रेशन नंबर वन, जो बच्चे मुझसे क्लास ले रहे हैं AFM की, illustration number one, question number one, sir derivative में मिलेगा कि यस, और डेरिवेटिव में आपको मतलब वॉल्यूम कौन सा होगा डेरिवेटिव का देख लेना, वॉल्यूम वन होगा, वॉल्यूम टू होगा। वॉल्यूम टू में page number one zero six additional question करके लिखा होगा।
उसमें क्वेश्चन नंबर वन देख रहे हैं। और सर जिन्होंने आपसे क्लास नहीं ले रखा है या फिर हमको AFM का जो स्टडी मटेरियल है AFM का, उसमें ढूंढना है तो उसमें illustration number five, page number nine point four one, abandonment option लिखा हुआ, अबंडनमेंट ऑप्शन, ठीक है, वही वाला क्वेश्चन हम बनाने जा रहे हैं, ठीक है जी, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्लास ओवर हो जाएगी और अगली क्लास में, कल की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे, नेक्स्ट क्लास जो भी है, टाइमिंग ऑप्शन। टाइमिंग ऑप्शन मतलब value of call option, wait करे, अभी करे या एक साल वेट करके करे। और बीएसएम भी हो जाएगा उसी में। बीएसएम में अच्छा है, रियल ऑप्शन में बीएसएम अच्छा है, दिल खुश हो गया। पढ़ते हैं तो सर इसका मतलब है कि अगली क्लास में ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा। यस, अगली क्लास में खत्म। लिखा IPL already production of fertiliser in considering is considering a proposal of building a new plant. Okay, new plant open करने का सोच रहा, क्या काम करोगे भाई? बोले सर पेस्टिसाइड्स प्रोड्यूस करेंगे और प्रेजेंट वैल्यू हंड्रेड करोड़ निकाल लिया without the abandonment option. Hundred crore आज का वैल्यू, बाइनोमियल ट्री में जीरो पीरियड में जाएगा hundred. However if market condition for pesticide turn out to be favourable, अगर मार्केट कंडीशन फेवरेबल रहेगा तो बोले ये जो हंड्रेड करोड़ है ये इंक्रीज हो जाएगा थर्टी परसेंट से, ठीक है। अगर मार्केट कंडीशन स्लगिश रहेगा मतलब रेसेशन, तो प्रेजेंट वैल्यू रिड्यूस हो जाएगा कितने परसेंट से? फोर्टी परसेंट से हो जाएगा सर। अगर कंपनी को इंटरेस्टेड नहीं है तो चाहो तो वो बेच सकते हैं, और कितने में बेच सकते? अस्सी करोड़ रुपए में बेच सकते हैं। रिस्क फ्री रेट है आठ percent, value of abandonment option. कैसा लगा क्वेश्चन? हलवा, मेरे बच्चों ने मुझे हलवा बोलना सिखा दिया है। आओ बनाए क्वेश्चन वन बाई वन, खत्म कर रहे हैं क्लास। तो पहला काम क्या होगा? पहला काम होगा सर बाइनोमियल ट्री बनाने वाले। सर पता कैसे लगा कि बाइनोमियल का क्वेश्चन है? भाई साहब आज से एक साल बाद दो प्राइस होगा ऐसा बताया है ना यार उसने, ठीक है। आज कितना करोड़ है सर? आज है हंड्रेड करोड़।
ये बना लिया करो, भले ही हो सकता है, हो सकता है कि पक्का नहीं बनाया होगा, नहीं बनाया है, आपके बुक में भी बनाया है यार, स्टडी मैट में। समझदार हो गए आजकल इंस्टीट्यूट। एक साल बाद क्या हो सकता है सर? तीस परसेंट ज़्यादा हो सकता है, वन थर्टी करोड़। और क्या हो सकता है सर? फोर्टी परसेंट कम हो सकता है, सिक्सटी करोड़। एक साल बाद कितने में बेच सकते हो सर? अस्सी करोड़। कब बेचोगे? एक सौ तीस पे तो नहीं बेचेगी ना, अस्सी यहीं बेचेगी। पुट ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा, तो पे ऑफ अस्सी माइनस साठ is equal to twenty crore. ठीक है, अभी क्या करना है? Risk neutral probability. Risk neutral probability. Sir return वाले तरीके से यस, कितना रिटर्न हो सकता है sir? Thirty P plus minus forty one minus P is equal to eight. हाँ बोलो। हाँ सर, तो sir thirty P plus minus minus forty plus forty P eight, तो ये आ गया sir seventy P equal to eight, तो P is equal eight by point six eight six, तो यहाँ जाएगा पॉइंट सिक्स सिक्स और यहाँ जाएगा पॉइंट थ्री वन। ओह सर इतना आसान है कि रियल ऑप्शन। हाँ भाई हाँ, कहाँ डर रहे हो आप, डरने वाली बात ही नहीं है। थर्ड, तो सर उन बच्चों को जिन बच्चों को ने पहले से एस एफ एम कर रखा है उनको न्यू क्लास AFM की लेनी चाहिए? बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। जो भी अमेंडमेंट है वो मैं डाल रहा हूँ, क्यों लेनी चाहिए? मुझसे भी नहीं लेनी चाहिए, मैं किसी और की, मुझसे भी मत लो अगर आपने एस एफ एम ले रखा है। अगर आपने एस एफ एम किसी और से भी ले रखा तो भी मुझसे लेने की जरूरत। <coughs> सर खत्म करें? Yes. Value of abandonment Option. तो value is equal to sir zero into point six eight six, बिल्कुल सही, plus twenty into point three one four divided by one point zero eight. तो twenty into point three one four divided by one point zero eight, five point eight one crore. Check कर लेता हूँ आंसर। ठीक है sir. Value of put option या वैल्यू ऑफ अबंडनमेंट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है सर, सर अबंडनमेंट है, एन आएगा, एन पूरा, ई नहीं आएगा। ठीक है, आप देख लेना इस पर। ओके, क्वेश्चन नंबर वन हो चुका है। एक क्वेश्चन होमवर्क देकर क्लास ओवर कर रहा हूँ। तो एक क्वेश्चन होमवर्क रहेगा आपका, question number twenty nine. Question number twenty nine AFM का क्वेश्चन नहीं है, AFM का जो स्टडी मैट है उसका क्वेश्चन नहीं है। ये क्वेश्चन मैंने कहीं और से उठाया है, है आईसीएआई का, पहले किसी जमाने में आया था। पेज नंबर फोर्टी में मिलेगा। सर कौन से चैप्टर में मिलेगा? तो जो बच्चे मुझसे AFM की क्लास ले रहे हैं प्लीज़ वो कैपिटल बजटिंग चैप्टर ओपन करेंगे, और कैपिटल बजटिंग में मैंने एक क्वेश्चन छुड़वा रखा है और मैंने बोला था कि ऑप्शन में करेंगे। तो question number twenty nine volume number one में question number twenty nine page number forty, ये क्वेश्चन मैंने आपको छुड़वा रखा था। तो सर ये होमवर्क है क्या? यस। और कहाँ करोगे? होमवर्क कॉपी। सेम क्वेश्चन है और पक्का बना लेना, होमवर्क प्लीज बना लोगे। तो हमारा अबंडनमेंट ऑप्शन या पुट ऑप्शन मैंने हल्का सा करवाया हूँ। अब क्या करवाना है मुझे, टाइमिंग ऑप्शन करवाना है या call option. Sir call option और टाइमिंग ऑप्शन वो मैं कल समझा दूँगा, तो अगली क्लास में वो डिस्कस होगा। Thank you so much. तो रियल, अ, टोटल डेरिवेटिव की तीन अमेंडमेंट होगी भाई, पहली ये हो गई है, अगली क्लास, और उसके बाद थोड़ा सा, अ, इलेक्ट्रिसिटी डेरिवेटिव एक्सेट्रा एक्सेट्रा, थोड़ा थियोरेटिकल है, वो भी करवा के ख़त्म करते हैं। Okay, bye, good night.